आज मैं आपको एक सस्ती और एक महँगी ट्रिक बताऊँगी। अगर टेलर के चौक को धार नहीं है तो हमारी लाइनिंग कुछ इस तरह से आती है, लेकिन अगर आपके चौक को धार होगी तो आपकी लाइनिंग फिनिशिंग से आएगी कुछ इस तरह से। चौक को शार्प करने के लिए मैं ये टूल यूज़ करती हूँ जो कि मैंने लोकल मार्केट से 200 में लिया था। इसमें एक साइड में ब्लेड्स होते हैं जिससे आप चौक को शार्प कर सकते हैं। आपको ये नहीं मिलेगा और मिलेगा तो बहुत ही महँगा मिलेगा, अमेज़न पे 2000 का है ऐसा ही सिमिलर टूल। लेकिन ऐसे ही दस रुपए में आप चौक शार्पनर बना सकते हो अपने घर पे ही। तो आपको बस क्या करना है कि दस रुपए का सैंड पेपर लेना है, ये आपको कहीं पे भी मिल जाए। जहाँ से चौक आपको शार्प करना है उसी साइड से आपको इस पर ऐसा घिसते रहना है जब तक कि चौक आपका शार्प नहीं हो जाता। इसलिए आपको मेरी ये सस्ती ट्रिक मुझे कमेंट में ज़रूर बताना और मुझे फॉलो करना मत भूलना। Thank you.